देश दीती किवल सच्ची और पक्की खबरे कि नरेंद्र मोदी और योगी आधित्यनात अपने अपनी छेत्र में कौन सबसे बड़े और कदावर निता है लोगसभा चुनाफ के बाद NDA और इंडिया के बीच जल एक कड़ा और बड़ा मुकाबला देखने को मिल रहा है वो है आठ राज्य की 23 सीटों पर उपचुनाव होने हैं लोगसभा चुनाफ में इंडिया गटपंधन के अच्छे प्रदर्शन के बाद इन चुनावों में सत्ताधारी NDA को विपाक्ष से करी टकर मिलने की उम्मीद जताई जा रही है बड़े बड़े एक्सपोर्ट्स पॉलिटिकल कमेंटेटर मान रहे हैं कि साथ राज्य में खाली पड़ी 13 विधान सभा सीटों पर 10 जुलाई को उपचुनाव होने हैं और उसके बाद ही 13 जुलाई को इसके नतीज़े आएंगे इसके लावा यूपी की 10 विधान सभा सीटों पर भी उपचुनाव होना है ऐसे में एक तरफ योगी आदित्यनात जो है उनकी कुरसे भी खत्रे में हैं और दूसरी तरफ नरेंद्र मोदी की गारंटी पर जनोता क्या सोच रखती हैं फिर एक बार नरेंद्र मोदी प्रधान मंतरी बनने के बाद इन 23 सीटों पर नरेंद्र मोदी को जनोता कितना चा पर उपिचुनाव है आई एक एकर मैं आपको बताती है बिहार की रुपोली पश्चिम बंगाल की रायगंच रानागार दक्षिंड बगदा मनिक तला तम्लनाडू की विक्रारबंदी मध्यप्रदेश की अमर्वाडा उत्राखंड की बद्रिनात मैंगलोर पंजाब की जलं के चलते खाली हुई है तो वहीं यूपी की करहल मिलकीपूर कटेहरी कुंदोर की गाजियाबाद खैर मीरापूर फुलपूर मजवा सीसामाव सीटों पर उक्चुनाव होना है उत्तर प्रदेश में नौ विधायक सांसद बन गए हैं और समाजबादी पार्टी के एक जिसकी वज़ा से कानपूर की सीसामाव विधानसभा सीट पर उक्चुनाव होना है साथ राज्य की तेरा सीटों पर किसका पढ़ला सबसे ज्यादा भारी है पश्रिम बंगाल के चार सीटों पर उक्चुनाव होने हैं ये चार सीटे टीमसी के पास थी टीमसी ने में भी शांदार प्रदर्शन किया ऐसे में इस बार भी इन सीटों पर टीमसी का पढ़ना जो है भारी माना जा रहा है बिहार की रुपोली सीट पर उपचुनाव है जहां जेडियू विधायक बीमा भारती जो है इस्तिफे के बाद चुनाव हो रहा है फिर से अब वे जेड के विधायक के पास हैं उनके निधन के बाद खाली हुई है इस सीट पर डीम के और एंडिय यानि बीज़पी के एंडिय जो है उसके बिटकड़ा मुकाबला है माना जा रहा है कि डीम के बड़े असानी से यह सीट जो है जीत सकते हैं माध्या प्रदेश की अमरवाड़ा मिन्हान सबा सीट पर उपचुनाव हो रही यहां से कॉंग्रेस विधायक कमलेश प्रताब शाध बीज़पी में शामिल हो गए है इसलिए इस सीट पर उपचुनाव हो रहा है उत्तराखंड की बदरिनात Oklahoma सीट पर उपचुनाव हो रहे बदरिनात से विधायक रजेंद् सिंग भडाना और कॉंग्रेस ने पूर विधायक कारजी नजामुद्दीन और वहीं बीएसपी ने दिवंगत विधायक सरवत करीम अंसारी के बेटे को जो है टिकेट दिया है यहां मुकाबला त्रिकोणियों यानि ट्राइंगल शेप में यहां का मुकाबला जो है देखा जाएगा हिमाचल प्रदेश की देहरा हमीरपूर और नालागर सीट पर उपचुनाव हो रहा है यह सीटे होश्यार सिंग, आशिश शर्मा और के एल ठाकूर के इस्तिफे के बाद खाली हुई है देहरा में कॉंग्रेस की कमलेश ठाकूर बीजोपी के होश्यार सिंग के बीच कड़ा मुकाबला है कमिलेश ठाकूर जो है CM सुपविंदर सिंग की पतनी है वहीं हमिरपूर में बीजोपी के आशिश शर्मा और कॉंग्रिस के पुषपेंदर वर्मा ने वर्मा के बीच जो है कड़ा मुकाबला जबके नालागड में कॉंग्रिस के हरदीप सिंग और बीजोपी के के एल के बीच सबसे बड़ा मुकाबला माना जा रहा है हाले में हुए लोकसभाज चुनाफ में यूपी में इंडिया गटबंधन ने एंडिये को बड़ा जटका दिया किनकिन सिटों पर उपचुनाफ को सीएम योगी की अगनी परिक्षा के तौर पर देखा जा रहा है आईए जानते हैं दोस्तों दरसल उपचुनाफ जो है वो नौ सिटों पर होगा जहां विधायक अब सांसद बन चुके हैं इसके अलावा कानपूर की सीसा मउव विधान सभा सीट से सपा विधायक इर्फान सोलांकी को बीते दिनों MP MLA कोट ने आग जनी के मामले में उन्हें सजा सुनाई थी जिसके बाद उनकी विधान सभा की सदुस्ता चली गई थी इसलिए अब दस विधान सभा सीटों के लिए उपचुनाब हैं हाला कि इस परिक्षा मे पास फेल होने से राज्य सरकार की सहत पर कोई फरक तो नहीं पड़ेगा लेकिन नरेंद्र मोधी और योगी आधितनार कितने पानी में हैं इतना तो साफ हो जाएगा दोस्तों फिर एक बार बीजोपी को उतर प्रदेश में मौका है कि वो अपने दस विधायक को जो है बचा सके लेकिन अगर दस में से भारतिय जन्यता पार्टी पांच से छे सीटे भी हार जाती है और फिर लाल टोपी का जो बढ़ोतरी विधान सभा में होगी लखनों में उससे योगी आधितनाद परिशान जरूर होंगे और खास करके बीजोपी आला कमान के आगे योगी आधितनाद को हटाने के लिए जो है एक बड़ा शस्त्र उन्हें मिल जाएगा और बड़े असानी से योगी आधितनाद को इस्तिफा देने पर भी मजबूर कर सकते हैं यानि 10 जुलाई से लेकर के 13 जुलाई के बीच जो उपचुनाव होंगे उतर प्रदेश के 10 सीटों पर और बाकी राज्य के 13 सीटों पर कुल मिला करके इन 23 सीटों पर विधान समा चुनाव फिर एक बार एंडिये और इंडिया के बीच किसकी ताकत फिलहाल मजबूत है इ आपको क्या लगता है तेज सीटों पर इस उपचुनाव में किसकी जीत हो सकती है और कौन जो है हार के मारे शरम से फिर एक बार जुब जाएगा क्या वो भारती जुनतर पार्टी होगी क्या एंडिये होगा आपको क्या लग रहा है आपकी राए कमेंट कर आपकी प्रेड को अपना सपोर्ट दिखाए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ आप थैंक्स ऑप्शन के जरीए देशनिती को आर्थिक तौर पर भी मदद कर सकते हैं फिलाल इस रिपोर्ट में इतना ही बहुत बहुत शुक्रिया जय हिंद जय भारत